Namaskar doston, स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel auto bike junction में। दोस्तों आज इस वीडियो में electric auto e rickshaw segment में आने वाली कानपुर मैन्युफैक्चरिंग 100% भारतीय electric e rickshaw JSA passenger three wheeler के mileage रेंज, फीचर्स और बैटरी बैकअप के बारे में जानकारी देंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। JSA three wheeler भारतीय ऑटो मार्केट में काफी अच्छी पकड़ बनाई हुई है। दोस्तों अगर इस थ्री व्हीलर को देखें तो सामने से बिल्कुल मार्केट में उपलब्ध अन्य ई रिक्शा की तरह ही नजर आती है। अगर आप इस ई रिक्शा को लेना या खरीदना चाहते हैं तो आप इसे परचेस कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी में बिल्ड की गई है JSA electric three wheeler. इसे लेकर आप दिन के कम से कम एक हज़ार से बारह सौ रुपये तक आराम से कमा सकते हैं। फ्रंट से देखें तो यहाँ पर आपको एक बड़ी सी विंडशील्ड मिल जाती है जो ड्राइवर को धूल, मिट्टी और बारिश के पानी से सुरक्षित करता है। और इस विंडशील्ड की साफ सफाई के लिए यहाँ पर वाइपर मिल जाता है। विंडशील्ड के नीचे स्टील के प्लेट पर JSA की नेम कटिंग की गई है। इसके ठीक बीच की तरफ आपको तेज रोशनी वाली एलईडी बल्ब के साथ हेडलाइट मिल जाता है जो रात के समय काफी तेज रोशनी प्रदान करता है। और यहाँ पर हरे रंग की नंबर प्लेट मिलती है ताकि आप यहाँ इस थ्री व्हीलर के नंबर वगैरह लिखवा सकें। यहाँ पर आपको फ्रंट में coil spring hydraulic shock absorber suspension मिल जाता है। साथ ही आपको यहाँ पर डम ब्रेक की सुविधा भी दी गई है। यहाँ पर आपको बेहद अच्छी क्वालिटी यानी कि स्टील एंड स्टील की क्रोम फिनिश के साथ मेडगार्ड मिल जाता है और स्टाइलिश एलॉय व्हील के साथ आपको 12 इंच का टायर लगा मिलता है। यहाँ इस थ्री व्हीलर में तीन एलॉय व्हील के साथ टायर गाड़ी में लगे मिलते हैं। साथ ही में एक व्हील स्टेपनी के तौर पर दिया गया है। इसके ग्रिल मोटी स्टील एंगल में दी गई है। यहाँ पर आपको दोनों ही साइड में बड़ी साइज आकार में इंडिकेटर मिलता है। बात करें इसके हैंडल बार की तो यहाँ पर एक्सीलेटर के साथ इंडिकेटर स्विच, हाई और लो मोड स्विच देखने को मिल जाता है। साथ ही सामने की तरफ इसका स्पीडोमीटर और बैटरी इंडिकेट मीटर मिल जाता है। राइट साइड में आपको हेडलाइट पासिंग स्विच मिलता है। दोनों ही साइड में ड्राइवर को पीछे की साइड में देखने के लिए बैक मिरर दिए गए हैं। साथ ही ऊपर की साइड में काफी बड़ी साइज में भी एक और बैक मिरर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर इसके ब्रेक लीवर को देखें तो काफी स्टाइलिश ब्रेक लीवर दिया गया है, जिसको लगाकर आप गाड़ी को कंट्रोल कर सकते हैं। बीच में ही ड्राइवर साइड में काफी अच्छा लेग स्पेस देखने को मिल जाता है। सीट काफी चौड़ी और स्मूथ मिल जाती है। साथ ही इसमें हैंड रेस्ट और बैक रेस्ट भी मिल जाता है। ड्राइवर के केबिन साइड में ही आपको मजबूत स्टील एंड स्टील की लाइनिंग ग्रिल मिल जाती है। इसकी म्यूजिक सिस्टम की बनावट और इसका स्पेस बहुत ही नए लुक में लगा मिल जाता है।
यहाँ पर प्रीमियम क्वालिटी का म्यूजिक सिस्टम और साथ में दो स्पीकर मिल जाते हैं, जिसका साउंड काफी लाउडली है। अनहोनी ना हो उसको ध्यान में रखते हुए कंपनी ने यहाँ पर फायर कंसोल दिया है। बात किया जाए दोस्तों पीछे की साइड की, तो यहाँ पर अच्छा खासा स्पेस दोनों ही सीटों के बीच में मिल जाता है। यहाँ पर पैसेंजर या यात्री आराम से दोनों ही साइड में बैठ सकते हैं और ज़रूरत के थोड़ा बहुत सामान वगैरह भी लेग स्पेस की तरफ रख सकते हैं। सीट काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी में दी गई है। साथ ही यात्री की सुविधा को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर आपको बैकरेस्ट भी मिल जाता है। साइड से लुक काफ़ी अच्छी दिखाई देती है। स्टिकर वगैरह का जमकर प्रयोग किया गया है। इस थ्री व्हीलर के पीछे की एलाई व्हील काफी खूबसूरत दिखाई देती है। दोस्तों JSA अल्ट्रा कई कलर ऑप्शन के साथ आपको मार्केट में मिल जाती है। दोस्तों अगर इसके रूप को देखें तो काफी मजबूत फाइबर से इसके रूप को बिल्ड किया गया है। यहाँ पर भी बड़े साइज में आपको JSA अल्ट्रा का बड़ा सा स्टिकर मोनोग्राम देखने को मिल जाता है। इस इलेक्ट्रिक ई रिक्शा के चारों तरफ आपको बारिश के पानी से बचने के लिए रेक्सिन बिल्ड पर्दे मिल जाते हैं, ताकि बारिश वगैरह होने पर ड्राइवर या पैसेंजर भीगे नहीं। काफी सुंदर आपको यहाँ पर हेड लैग मिलता है, जिसको पकड़कर यात्री यात्रा कर सकते हैं। दोस्तों बैक साइड से देखें तो यहाँ पर एक एलाई व्हील विथ कवर के साथ स्टेपनी भी दी गई है। इस स्टेपनी पर भी आपको JSA अल्ट्रा का स्टिकर देखने को मिल जाता है। साथ ही इस रिक्शा में जाली प्रोटेक्शन के साथ आपको इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है। बीच में नंबर प्लेट लगाने की जगह और हैवी बम्पर भी दिया गया है। यहाँ भी JSA अल्ट्रा का स्टिकर देखने को मिल जाता है। JSA अल्ट्रा की डायमेंशन की बात करें तो यहाँ पर आपको 2730 mm की लंबाई, 980 mm की चौड़ाई और 1810 mm की ऊंचाई मिल जाती है। यहाँ पर ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ 1000 वाट का इलेक्ट्रिक मोटर दिया गया है। यहाँ पर आपको 350 केजी के आसपास पेलोड कैपेसिटी मिलती है। इसकी अधिकतम स्पीड 35 किलोमीटर हार्स है। अगर इसकी व्हील बेस को देखें तो यहाँ पर 1980 mm का व्हील बेस मिल जाता है। JSA ई रिक्शा में 60 बोल्ट 135 एएच लिथियम बैटरी मिलती है। अगर इसकी mileage रेंज को देखें तो एक बार फुल चार्ज करने पर आप इसे 110 किलोमीटर तक चला सकते हैं। बैटरी को फुल चार्ज करने में तकरीबन 5 से 6 घंटे का समय लगता है। दोस्तों आप इस इलेक्ट्रिक ई रिक्शा को बेहद कम से कम डाउन पेमेंट में भी खरीद सकते हैं। अगर आपके पास 40 से पचास हज़ार रुपये है तो आप इसे डाउन पेमेंट के रूप में जमा करके बाकी के पैसों का मंथली इंस्टॉलमेंट बनवा कर भी इस गाड़ी को खरीद सकते हैं। 8 से दस हज़ार रुपये के बीच इसकी मंथली किस्त आ सकती है। अगर इसके ऑन रोड प्राइस को देखें तो यह थ्री व्हीलर आपको एक लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास उपलब्ध हो जाती है। इस थ्री व्हीलर से संबंधित और भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले किसी अन्य गाड़ी के review वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।